हेलो गाइस, स्वागत है आप सबका। तो आज हम बात करेंगे Adani total gas की ढाई परसेंट की गिरावट रही। कल ही हमने बात की थी क्योंकि कल जो है वॉल्यूम थोड़ा सा कम रहा था, आ, मतलब कि वॉल्यूम तो अच्छा था लेकिन हम बात कर रहे हैं डिलीवरी वॉल्यूम की। डिलीवरी वॉल्यूम जो है कम था, इस वजह से यहाँ पर लग रहा था कि थोड़ा बहुत करेक्शन हो सकता है। हालांकि एक चीज़ यहाँ पर समझने लायक है, उसके ऊपर हम चर्चा करेंगे। सबसे पहले अगर आपकी इसके अंदर होल्डिंग है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। इसके ऊपर हम डेली टेक्निकल चार्ट के ऊपर एनालिसिस करते हैं और टेक्निकल चार्ट काफ़ी यूजफुल रह सकते हैं। कल ही हमने बात की थी कि एक तो वो बोलिंजर बैंक की ये लेवल टूट सकता है और वो वहाँ पर आया भी, 810 का लो बनाया। पहले तो आज के कारोबार की बात करें तो डिलीवरी वॉल्यूम आज जो है ठीक ठाक रहा, न ज़्यादा ना कम, ऐसा लग रहा है 5 लाख के आसपास की डिलीवरी उठी। और यहाँ पर इस न्यूज़ के बारे में ज़्यादातर लोगों को तो पता ही है, लेकिन इसके बारे में एक समझने लायक बात है कि Adani total gas secure 375 million financing. तो ये जो पैसा यानी कि तकरीबन इंडियन रुपीज़ के अंदर अगर देखें तो 3100 करोड़ रुपए के आसपास का इसको मानकर चल सकते हैं। सो एक चीज़ है, भले ही आज के दिन करेक्शन आया लेकिन फंडामेंटल जो है इसके ये आप मानकर चल सकते हैं कि नहीं कि कहीं ना कहीं पिछले दिनों के मुकाबले तो सुधर ही सकते हैं, क्योंकि इतना पैसा इन्होंने जुटा लिया है। अब इससे ये पैसा अगर अपने बिजनेस के अंदर ये लगाते हैं तो जाहिर सी बात है थोड़ा वक्त लग सकता है, लेकिन बिजनेस के अंदर प्रॉफिट और रेवेन्यू के अंदर ग्रोथ देखने को मिल सकती है, तो शेयर के अंदर भी तेज़ी देखने को मिल सकती है, थोड़ा वक्त लग सकता है। तो ये बात जो है यहाँ पर एक समझने लायक है कि ये एटलीस्ट जो है ये पैसा बड़ी रकम है, 3100 करोड़ रुपए की रकम। अब ये कंपनी के पास पैसा आ गया, डेफिनेटली इससे जो है कंपनी को फ़ायदा ही हो सकता है, ऐसा लग रहा है। यहाँ पर कुछ ना कुछ तो उसका प्लान है, उसके ऊपर भी हमने चर्चा की थी। सो ये चीज़ जो है यहाँ पर थोड़ी सी तसल्ली भी देती है, ऐसा मुझे लग रहा है कि पिछले दिनों में कुछ भी नहीं था, इतनी कुछ न्यूज़ नहीं आई थी, लेकिन एटलीस्ट ये पैसे तो उसने इकट्ठे कर लिए, आगे आगे भी कुछ ऐसी न्यूज़ आती है तो और फ़ायदा रहने की संभावना रह सकती है। खैर फिलहाल हम आगे देखते हैं चार्ट के ऊपर और इसके फंडामेंटल के ऊपर भी हम इस वीकेंड के ऊपर वापस से चर्चा करेंगे, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा जो है रिक्वेस्ट आ रही है इसके ऊपर भी। पिछले सप्ताह भी हमने जो है चर्चा ही की थी। आज के दिन यहाँ पर क्या हुआ, सवेरे से ही गिरावट थी और ये सिलसिला कल ही जो ऐसा लग रहा था कि थोड़ी बहुत प्रॉफिट बुकिंग आ सकती है, और आज उसके बाद जो है हालांकि ज़्यादा नीचे नहीं गया, 800 से नीचे। अब यहाँ पर अगर देखेंगे 5 और 9 वीक का मूविंग एवरेज, यहाँ पर अगर देखें तो बस ये 9 वीक के मूविंग एवरेज के ऊपर ये क्लोजिंग दे दे, अभी भी मौका है फ्राइडे तक, तो वो जो है एक स्ट्रेंथ वापस आ सकती है, क्योंकि पिछ एक एक हफ्ते ये कैंडल जो है एक एक हफ्ते की कैंडल है, कई हफ्तों से ये इन दोनों ही मूविंग एवरेज के नीचे कामकाज हो रहा है, इसके ऊपर क्लोजिंग देता है फ्राइडे तक तो अच्छा रह सकता है, और ये लेवल अभी थोड़ा ज़्यादा दूर है भी नहीं। और आगे हम देखें बुलिंजर बैंक को, तो अभी वीकली चार्ट के ऊपर देखिए एक बड़ी रेंज की बात करें तो नीचे में 750 के आसपास का सपोर्ट, उसके बाद ऊपर की अगर बात करें तो जो पहला रजिस्ट्रेशन जो है 890 के आसपास, यानी कि ओवरऑल देखें तो 900 के आसपास हो सकता है, उसके बाद 1000 के आसपास का, तो ये एक रेंज बनी हुई है ऐसा लग रहा है। और अभी भी सपोर्ट एरिया जो है वो नीचे एक नज़दीक दिख रहा है कहीं ना कहीं, क्योंकि 750 का लेवल अभी पास में ही है।
अब डेली चार्ट के ऊपर जरा बुलिंजर बैंड देखें तो यहाँ पर जो है कल ही हमने बात की थी कि इसकी मिडल लाइन को कल तो क्रॉस किया था, उसके आसपास सपोर्ट लिया था, फिर जैसे ही इसको तोड़ा आज के दिन थोड़ा सा और नीचे आया और आज आठ सौ दस रुपये के आसपास का लो बनाया, वहाँ पर सपोर्ट लेने की कोशिश की। अभी भी आठ सौ के आसपास जो है वो इसको सपोर्ट मतलब कि वहाँ पर ले सकता है, लेकिन सिचुएशन थोड़ी स्ट्रॉन्ग तो हुई है, ये तो यहाँ पर दिख रही है। फंडामेंटल की बात करें तो अभी पी रेशियो इसका जो है थोड़ा हाई है, तो थोड़ा वक्त लग सकता है। हाँ, अगर कुछ पॉजिटिव सरप्राइज न्यूज़ आ जाती है, पॉजिटिव सरप्राइज न्यूज़ की बात करें तो इसके अंदर जो जल्दी भी तेज़ी आ सकती है, अदरवाइज थोड़ा सा वक्त लग सकता है, लेकिन वो कुछ ना कुछ अच्छा चल रहा है ऐसा यहाँ पर लग रहा है कहीं ना कहीं। और इसके ऊपर हमने डिटेल में चर्चा की थी, उसके ऊपर भी हम वापस से वीडियो बनाएंगे जिन लोगों ने नहीं देखा कि वो पैसे का जो है क्या कर सकते हैं, कौन किस तरीके से जो है मतलब कि ग्रोथ की के पॉसिबिलिटी हो सकती है। अब आगे देखते हैं, यहाँ पर एक कल के दिन एमएसीडी का बुलिश क्रॉसओवर हुआ था, अभी भी ये कंटिन्यू है। हालांकि थोड़ी सी स्ट्रेंथ के अंदर कल भी हमने बात की थी कि कमी थी, पहला बार अगर बड़ा बनता है तो ज़्यादा बेहतर हो सकता है, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। फिलहाल देखिए आरएसआई को 45 के आसपास है, ठीक ठाक है अभी, लेकिन हाँ 30 के आसपास, 30 के नज़दीक है, इस वजह से सपोर्ट भी नज़दीक अभी दिख रहा है। सो 810 का आठ सौ तेरह रुपये के आसपास की क्लोजिंग रही, तो पहला इसका सपोर्ट हम देखते हैं यहाँ पर, जैसे कि आठ सौ रुपये के आसपास का जोन, उसके नीचे जो है सात सौ पचहत्तर और उसके नीचे सात सौ पचास का जोन। अभी भी ओवरऑल जो है ये यहाँ पर सपोर्ट एरिया इसका दिख रहा है। और रजिस्ट्रेशन की बात करें तो रजिस्ट्रेशन की अब जो है पहला रजिस्ट्रेशन इसका आठ सौ तीस रुपये के आसपास का जोन, आज का हाई बिल्कुल वहीं पर था उसी लेवल के आसपास, उसके ऊपर जो है तकरीबन आठ सौ पचपन से लेकर आठ सौ साठ का लेवल, ये दो अभी जो है इसके रजिस्ट्रेशन दिख रहे हैं नज़दीकी, बस ये लेवल पार होता है उसके बाद ये नौ सौ, नौ सौ बीस और हज़ार तक जाने की इसकी संभावना रह सकती है। वैसे आने वाले महीने में अब जल्द ही इसकी जो है शेयर होल्डिंग पैटर्न नहीं सितंबर महीने की वो जो है आ सकती है, वो काफ़ी देखना जो है इंटरेस्टिंग रह सकता है, क्योंकि ये भी ना भूलें कि यहाँ पर ऊपरी लेवल के ऊपर कई लोगों ने खरीदारी की है, बाइंग की है, कुछ ना कुछ उन्होंने सोच समझ कर की होगी। डिलीवरी वॉल्यूम अगर आप देखेंगे तो लाखों की क्वान्टिटी में था, तो किसने खरीदा किसने बेचा वो जो है देखना बनता है। और जो इसके ऊपर हम चर्चा करेंगे और आने वाले महीने में या फिर उसके बाद के महीने में शुरुआत में क्वार्टर टू के रिजल्ट भी आ सकते हैं, तो उसके ऊपर भी बाजार की नज़र रह सकती है, तो वो उसके ऊपर भी हम चर्चा करेंगे। और मुझे ऐसा लग रहा है कि वो क्वार्टर टू के रिजल्ट तो अच्छे रह सकते हैं, कितनी ग्रोथ आती है या नहीं वो देखना बनता है। सो इन आज के वीडियो में इतना ही, उन सभी सपोर्ट और रजिस्ट्रेशन के ऊपर नज़र बना के रख सकते हैं। सो आज के वीडियो में इतना ही, और कल वापस से इसके ऊपर हम चर्चा करेंगे। तब तक के लिए अगर आपकी इसके अंदर होल्डिंग है तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें हमारे चैनल को। और एक स्टैंडर्ड डिस्क्लेमर जो कि मैं हमेशा देता हूँ, आप कोई भी ट्रेड ले उससे पहले अपनी रिसर्च करें, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर की सलाह लें, उसके बाद ही कोई डिसीजन ले, और डिसीजन ले तो उसकी जिम्मेदारी मेचोरिटी के साथ खुद ही ले। ये वीडियो मैंने एजुकेशन पर्पज़ के लिए बनाया, मेरी तरफ से कोई भी बाय सेल की रिकमेंडेशन नहीं है। Thank you.